Hey guys, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम Dragon King सीरीज को फिर से कंटिन्यू करने जा रहे हैं। तो जैसे कि हमने प्रीवियस एपिसोड में देखा था, गुयू बोल रही होती है कि कुछ काम था मुझे, इसलिए मैं लेट हो गई। जैसे मैंने वो ख़त्म किया तो मैं वापस आ गई जल्दी से, देखो मैं तुम्हारे लिए क्या लाई हूँ। तो एपिसोड नंबर वन ट्वेंटी five की स्टार्टिंग होती है, उसमें खाना होता है। वुलिन देख रहा होता है, सोच रहा होता है ये तो वाइल्ड सी क्यूकम्बर है, देखने से ऐसा लग रहा है कि ये एटलीस्ट ट्वेंटी साल के तो होंगे ही। वुलिन बोलते है कि तुमने बनाया है? गुयू बोल रही होती है हाँ, मैंने कुछ दिन पहले ये सीखा था, पर टेस्ट ऐसे होगा। वुलिन सोच रहा होता है शर्क अकेडमी के स्टूडेंट के लिए टाइम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। गुयू ने एक्चुअली में अपना टाइम कुकिंग सीखने के लिए लगाया ताकि ये मेरे लिए खाना बना सके। गुई बोल रही होती खाओ इसे, ठंडा मत होने देना। वुलिन बोलते ठीक है। वो सोच रहे होते डिश कितनी ज़्यादा अच्छी है और न्यूट्रिशन से भरी हुई है। गुई ने काफ़ी ज़्यादा मेहनत की है इसे बनाने के लिए। गुई बोल रही होती है, मतलब वुलिन बोलता है कि मैंने फिनिश कर ली है, चलो वापस चलते हैं। वो गुयू की तरफ देख रहा होता है। गुयू बोलती है कि तुम क्या देख रहे हो? वुलिन बोलता है मैं तुम्हारी तरफ देख रहा हूँ। गुई बोल रही होती है मैं इतनी ज़्यादा सुंदर नहीं हूँ, तुम्हें मेरी तरफ नहीं देखना चाहिए। वुलिन बोलता है तुम हो। गुई ऐसे चली होती है ब्लश मार के, मतलब मुड़ जाती है। वो बोल रही होती है कि चलो चलते, लेट हो रहा है। वुलिन बोलते है ठीक है। फिर हमें वू चोंगटियान के ऑफिस का सीन दिखाई देता है। वो बोल रहा होता है क्या तुमने लुओ गुजिंग के चैलेंज को एक्सेप्ट किया? इस आफ्टरनून में मैं तुम्हारा रेफरी होऊंगा। वुलिन बोलते तुम्हें ऑलरेडी पता है। वो चोंगटियान बोल रहा होता है कि लुओ और उसके जो साथी हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, वो तुमसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, तो तुम्हें पीछे नहीं हट सकते तुम, मतलब उन्होंने फाइनल एग्जाम्स में भी अच्छा किया था। वुलिन बोल रहा होता है कि मैं समझ गया हूँ उनकी कोलैबोरेशन ज़्यादा अच्छी है, पर फिर भी हम अच्छे हैं, हम हमारी टीम ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। वो चोंगटियान बोलता है कि तुम्हें मतलब जो सच है वो वापस लग जाएगा पता। वुलिन बोलता है कि हाँ मैं एक और बार तुम्हें तंग करना चाहता हूँ टीचर। वो चोंगटियान बोलता है क्या हुआ? वुलिन बोलता है मैं चाहता हूँ कि हमारी क्लास थर्ड ईयर की फर्स्ट क्लास को आधे सेमेस्टर बाद चैलेंज करे। तुम्हें क्या लगता है जितना बड़ा डिस्टेंस होगा हमारे और सीनियर्स के बीच में उतने ज़्यादा मोटिवेटेड हम होंगे कल्टीवेट करने के लिए, लाइक हम पूरी कोशिश करेंगे उन तक पहुंचने की। वो चोंगटियान बोलते हैं कुछ ज़्यादा जल्दी नहीं तुम डिस्कस कर रहे हो, बाद में करना। वुलिन बोलते ठीक है। वो चोंगटियान सोच रहा होता है क्या मैं इसे इल्यूजन वाला बच्चा समझूं या फिर स्ट्रॉन्ग will वाला बच्चा। फिर हमें फिर हमें दोपहर का सीन दिखाई देता है। वुलिन वहाँ पहुंच जाता है और वो चोंगटियान की मतलब लुओ की टीम भी। रेफरी अनाउंस कर देते है कि गेम स्टार्ट करो। वुलिन अकेला आगे की तरफ जा रहा होता है अटैक करने के लिए। युआनन सोच रही होती है कि टांग वुलिन इतना जल्दी आगे की तरफ आ रहा है। तभी लुओ अपनी बाउंड्री डिवीजन स्किल को यूज करता है। वो सोच रहा होता है कि मेरी बाउंड्री डिवीजन जो है वो सभी एनर्जी जो एलिमेंट की उन्हें सेपरेट कर सकती है। टांग वुलिन को टांग वुलिन ट्रांसपोर्ट हो जाएगा पीछे, वो अकेला फंसा रह जाएगा, वो कहीं भाग नहीं पाएगा। गुयू भी हेल्प नहीं कर पाएगी इसकी। वो अपनी रिंग्स को एक्टिवेट कर लेता है और बोलता है कि मतलब सोच रहा होता है कि ये जो फोर रिंग्स है मेरी साउल स्किल की, ये तुम्हारे लिए गिफ्ट है, तुम एंजॉय करो इसे। वुलिन सोच रहा होता है कि लू गुजिंग के पास फोर रिंग्स है, ये पक्का इसकी नई साउल स्किल होगी, ये पूरे तरीके से प्रिपेयर है इस चैलेंज के लिए। Wulin blue silver impaling formation को यूज कर रहा होता है और सोच रहा होता है हमें को खुद के ऊपर रिलाई करना पड़ेगा। वो अपनी ब्लू सिल्वर ग्रास को वो की तरफ भेज रहा होता है। तभी लियांग बोल रहा होता है गुस्से से, क्या तुम श्योर हो कि ब्लू सिल्वर ग्रास मुझे रोक पाएगी? वो ऐसे गुस्से से आगे की तरफ अटैक करने के लिए आ रहा होता है। दूसरा अपने डेथ सीथ को यूज कर रहा होता है, वो सीढ़ी अपनी एबिसल स्पाइक को यूज कर रही होती है। लियांग अपना गोल्डन बियर जाइंट पाम को यूज करता है। वो मतलब डिफरेंट डिफरेंट अटैक्स के साथ वुलिन की तरफ आ रहे होते हैं। साथ में लुओ ने वुलिन को बांध दिया होता है स्पेशल लॉकडाउन लगा के। वो सोच रहा होता है कि अब टाइम है वुलिन को हराने का। इसे हराने के बाद मैं जेंगिरान की पॉइजनस मिस्ट में छुप जाऊंगा ताकि हम फिर प्लान को बदल पाएं। पहले हमें इसे हराना पड़ेगा। वुलिन ऐसे स्माइल करता है। वो सोच रही होती है दो गोल्डन साउल रिंग्स के पास एक और कहाँ से आई। वुलिन अपनी गोल्डन ड्रैगन बॉडी को यूज करता है, साथ में गोल्डन ड्रैगन एम्परर बॉडी को भी, जो उसकी सेकंड साउल स्किल होती है। वो बोलती है कि हमारी स्ट्राइक का कोई असर ही नहीं हुआ इसके ऊपर। उन तीनों ने अटैक कर दिया होता है एक्चुअल में। लियांग सोच रहा होता है मेरी ब्लड लाइन एनर्जी खत्म हुई अभी अभी। दूसरा सोच रहा होता है कि ये अकेला हम सभी की पावरफुल स्ट्राइक्स को ले सकता, किस तरह की फिजिकल स्ट्रेंथ है इसके पास, क्या ये इंसान भी है। वुलिन तभी shaking earth golden dragon skill को यूज कर देता है और वो सभी हवा में उड़ जाते हैं। ऐसे ही काफी सारे ड्रैगन्स रिलीज हो रहे होते हैं उसके उस अटैक के साथ। ऐसे जू यूचंग आउट हो जाता है। वो सूडी अपने डार्क साइड वाइट टाइगर को यूज करती है। तभी दो फायर के बॉल्स उसकी तरफ आ रहे होते हैं और उसके लाइन को वो खत्म कर देते हैं। वो गुयू का फायर बॉल अटैक होता है। वो ऐसे खांस रही होती है, उसके मुंह से खून निकलाता है। जीजी उसके पीछे पहुंच जाता है और अपने नाइफ को उसकी गर्दन पे रख देता है। ऐसे वो भी बाहर हो जाती है। तब वुलिन आगे की तरफ जा रहा होता है लियांग की तरफ। वो अपने गोल्डन ड्रैगन क्लो को यूज करने लगा होता है। उसके क्लो से लियांग पूरी तरीके से दब जाता है और ऐसे ही खत्म हो जाता है वहीं पे ही। वो भी बाहर हो जाता है। लू अपनी स्टारलाइट शैकल्स को यूज कर रहा होता है। जेंगिरान बोलती है कि मुझे लू को बचाना पड़ेगा। जिंगलान बोल रही होती है तुमको ज्यादा लेट हो उसे बचाने के लिए। वो अपनी स्वॉर्ड को लेके बिल्कुल लुओ की गर्दन पे रख देती है। वो लू सोच रहा होता है ऐसा लग रहा है कि ये पूरे तरीके से रेडी है थर्ड ग्रेड के फर्स्ट क्लास को चैलेंज करने के लिए एक साल बाद। ये सपना नहीं है। लू ऐसे बाहर हो जाता है। मतलब वो चोंगटियान सोच रहा होता है ये पहली वाली चीज, इनके बाल सेम है, क्या बोलूं मैं। लू सोच रहा होता है कि ये इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग कैसे बन गया। जेंगिरान का तो अब कोई चांस ही नहीं बचा वो जीतने का, क्योंकि वन वर्सेस फाइव हो गया है। युआनन सोच रही होती है कि मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि इतने ज़्यादा कम टाइम में इतना इंप्रूव कर जाएंगे। इसने मेरे को रिक्वेस्ट की थी कि इस मतलब मैं इसे प्रोटेक्ट करूंगी। उस टाइम पे शायद इसका ब्रेक थ्रू हुआ था सेकंड साउल रिंग में, इतना ज़्यादा डिफेंस पावर मिली है इसे। लू ऐसे ही बोल देता है कि हम हार मानते हैं, हमने सोचा था कि एक साल के हार्ड वर्क के बाद हम जीत पाएंगे, पर हमारे बीच में जो गैप है वो बड़ा और बड़ा बनता जा रहा है। क्या तुम सचमुच इंसान हो क्लास मॉनिटर? उन बोल रहा होता है कि हम दोबारा कम्पीट करेंगे, हमें बैटल आर्मर मास्टर बनना है। लुओ बोल रहा होता है हाँ। हमें कल्टीवेशन जोन का सीन दिखाई देता है। वुलिन सोच रहा होता है कि मैं कल्टीवेशन जोन को देख लेता हूँ पहले, कि वैसा होगा जैसा मैंने सुना है। वो रिसेप्शन पे जाता है और पूछता है कि मैं कल्टीवेशन जोन को यूज करना चाहता हूँ। रिसेप्शन पे जो बैठा होता है इंसान वो बोलता है कि तुम्हें हंड्रेड कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स देने पड़ेंगे एक घंटे के। वुलिन सोच रहा होता है कि हंड्रेड पॉइंट्स है तो कुछ ज़्यादा प्राइसी है और ऊपर से कोई डिस्काउंट भी नहीं है। मैं ये होप करता हूँ कि काम करेगा एक्चुअल में ये। वुलिन बोलता है कि मैं एक घंटे के लिए करूँगा ट्रेनिंग। वो इंसान बोलता है तुम्हारे एट्रीब्यूट क्या है। वुलिन बोलता है प्लांट टाइम।
मतलब प्लांट टाइप। वो इंसान बोलता है कि लेफ्ट में जाना तुम सेवन्थ रूम में, अगर तुम रिन्यू करना चाहते हो तो तुम मेरे से बात कर सकते हो दोबारा। वुलिन जाता है, एक जगह पहुंचता है, वहाँ पे कुछ प्लांट्स होते हैं। वो सोच रहा होता है वाओ, बाहर से तो ऐसे नॉर्मल सा छोटा सा रूम लग रहा था, पर अंदर तो ये बहुत बड़ी केव है। यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्लांट यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा प्लांट्स और मैं फील कर सकता हूँ लाइफ की अपने फेस के ऊपर। जो हेवन और अर्थ एलिमेंट्री फोर्सेज हैं इस प्लेस में, वो ज़रा भी कम नहीं है सी गॉड आइलैंड से। शर्क सच में डिजर्व करता है शर्क के लाने के लिए। ये कितना ज़्यादा खतरनाक चीज़ है जो उन्होंने की हुई है यहाँ पे। पर फिर भी सी गॉड आइलैंड में फ्री है, पर वो अकेला बेनिफिट इनर कोर्ट के स्टूडेंट्स के लिए ही है। वो कुछ ज़्यादा जेलस फील कर रहा होता है। वो अंदर की तरफ जाता है, वहाँ बैठ जाता है कल्टीवेट करने के लिए। एक घंटे के बाद वो बोल रहा होता है कि मेरी कल्टीवेशन स्पीड बीस परसेंट से ज़्यादा बढ़ चुकी है, ये कितना ज़्यादा ग्रेट है। हंड्रेड कंट्रीब्यूशन पॉइंट सचमुच वर्थ it है। अगर बीस परसेंट बूस्ट है तो मैं फोर्टीथ लेवल पे पहुँच जाऊँगा सेकंड ग्रेड के एंड से पहले पहले। वुलिन बोल रहा होता है अगर ऐसी बात है तो मुझे लग रहा है कि मुझे अपनी स्पिरिट एलोइस को हेवन डाउ सिटी में नहीं बल्कि एकेडमी में बेचने पड़ेंगे ताकि मैं कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स को पा सकूं। वो रिसेप्शनिस्ट के पास आ रहा होता है। रिसेप्शनिस्ट पूछता है कि तो क्या हुआ। वुलिन गुस्से से बोल रहा होता है कि मैं कल सुबह मॉर्निंग के लिए एक्सटेंड करना चाहता हूँ अपने प्लान को। वो इंसान बोल रहा होता है क्या तुम ठीक हो। फिर मैं नए सेमेस्टर के पहले दिन का सीन दिखाया था। वुलिन बोल रहा होता है कि एल्डर फैंग, मैं कुछ स्पिरिट अलॉयज को सेल करना चाहता हूँ फोर्जिंग एसोसिएशन को, मैं कैसे बेच सकता हूँ अच्छा प्राइस पाने के लिए, मैं कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स पाना चाहता हूँ। फैंग बोल रहा होता है कि तुम स्पिरिट अलॉय बेचना चाहते हो, कितने ज़्यादा तुम्हारे पास। वुलिन बोल रहा होता है कि दस पीसेस मेरे पास जेड सिल्वर के हैं, स्टार सिल्वर के हैं, गोल्ड क्रिस्टल के हैं, उनका फ्यूजन रेट सिक्सटी फाइव से एटी परसेंट के बीच में है। फैंग सोच रहा होता है कि सिक्स्थ रैंक फोर्जिंग मास्टर के लिए मुश्किल होता है इतने ज़्यादा स्पिरिट अलॉयज को फोर्ज करना इतने ज़्यादा कम टाइम पे। वो बोल रहा होता है थर्टी पीसेस इतने ज़्यादा। फैंग बोल रहा होता है कि मुझे दिखाओ उन्हें, एसोसिएशन काफ़ी पे करेगी तुम्हें इसके लिए। वुलिन बोलता है ये सभी। वो एक बॉक्स को ले आता है बड़े से और उसमें होते हैं सारे। फैंग सोच रहा होता है मैंने बिल्कुल सही डिसीजन लिया था इसे अपना स्टूडेंट बनाने के लिए, ये डेफिनेटली डिवाइन आर्टिसन बनेगा फ्यूचर में। वुलिन सोच रहा होता है कि एल्डर फैंग तो एक तरीके से पागल ही हो जाएंगे अगर उन्हें मैं बता दूंगा कि मेरे पास अभी भी फिफ्टी पीसेस बचे हुए हैं, पर मैं उन्हें अच्छे प्राइस के लिए हेवन डाउ सिटी में बेचूंगा। वेल कितना ज़्यादा खतरनाक है, तीस दिखाएं तो इतना हैरान है, पचास और दिखा दिए होते तो, तो एल्डर फैंग बेहोश हो जाता। फैंग बोल रहा होता है कि तुम क्वांटिटी में सप्लाई कर रहे हो तो मैं तुम्हें एक्स्ट्रा दस परसेंट दूंगा, मैं तुम्हें टोटल सोलह लाख पैंतीस हज़ार तीन सौ कंट्रीब्यूशन पॉइंट्स देता हूँ। वुलिन सोच रहा होता है हाई रैंक फोर्जिंग सच्ची मुच्ची कुछ ज़्यादा प्रॉफिटेबल है, वो अमीर ही हो जाता है एक तरीके से। वो बोल रहा होता है एल्डर फैंग क्या कोई टीचर है शर्क में जो ड्राइविंग सिखाता है, मैं ड्राइव करना सीखना चाहता हूँ वो करने से। फैंग बोल रहा होता है कि ड्राइव करना क्यों सीखना है तुम्हें, मैका फास्ट होता है कार से। वुलिन बोल रहा होता है कि कोई ज़रूरत नहीं है मैका को यूज़ करने की, है ना, मैं बैटल आर्मर मास्टर बनना चाहता हूँ। फैंग उसे मारता और बोलता है कि तुम बेवकूफ़ हो क्या, मैका और बैटल आर्मर इतने भी अलग नहीं है। वुलिन सोच रहा होता है हाँ बैटल आर्मर जो है वो हमेशा बॉडी के अंदर छुपा हुआ है और तभी मतलब बाहर आता है जब यूज़ करना होता है, मैका बाहर को प्रोटेक्ट करता है, तो इन दोनों को मैं साथ में यूज़ कर सकता हूँ, ऐसा नहीं है कि मतलब ये दोनों आपस में कॉन्फ्लिक्ट करेंगे। फैंग बोल रहा होता है कि मैका इनिशियल लाइन होती है डिफेंस की अगर लड़ाई की बात करें तो। मैका की प्रोटेक्शन की वजह से चाहे किसी भी सिचुएशन में तुम क्यों ना हो, तुम्हारी ज़िंदगी बच जाएगी, तुम्हारी साल पावर बची रहेगी, इतने भी यूज़ नहीं होगी। इस साल तुम्हारे पास होंगे मैका ड्राइविंग लाइसेंस, उसमें सोना नहीं है बच्चे, ठीक है, हार्ड वर्क करना है। वुलिन बोल रहे होते ठीक है, वो सोच रहे होते हैं अच्छी बात है कि मेरे पास काफ़ी सारे कॉन्ट्रीब्यूशन पॉइंट्स हैं, तो एक मैका खरीदना इतना मुश्किल नहीं होगा मेरे लिए। वो बोलते हैं कि कितनी ज़्यादा कीमत होती है एक मैका की। फैंग बोल रहा होता है ये लो प्राइस लिस्ट देखो। वुलिन पढ़ रहा होता है और सोच रहा होता है प्राइसिंग लिस्ट बना के क्यों रखी हुई है, तुम चाहते हो कि तुम मुझे मैका बेचो। वो पढ़ रहा होता है rate one million, nine million, thirty million ऐसे होते हैं। वो कुछ ज़्यादा हैरान हो जाते है, बोल रहा होते तो कुछ ज़्यादा प्राइस ही है। वो बोलते हैं कि टीचर इससे अच्छा मैं कार ही खरीद लेता हूँ। फैंग बोलते हैं कि हमारी एकेडमी की मैका एसोसिएशन तुम्हारी हेल्प कर सकती है तुम्हें एक मैका बनाने के लिए, तुम्हें मटेरियल्स खुद ब खुद देने पड़ेंगे। येलो लेवल मैका जो होता है वो अच्छा होता है ट्रांसपोर्टेशन के लिए, बाद में सोचना इसके बारे में, मैका ज़्यादा अच्छा होगा अगर तुम मूव करना चाहते हो पूरे कॉन्टिनेंट में या वहाँ। तो वुलिन सोच रहा होता है कि मनी ज़रूरी है अभी मेरे लिए, इस सेमेस्टर मेरे पास मेगा क्लासेस हैं, मेरे को प्रैक्टिस करनी है, अगर मतलब किसी भी टाइम मैं कर सकता हूँ प्रैक्टिस अगर मेरे पास मैका हो तो, इसलिए मेरे को मैका बिल्ड करना पड़ेगा खुद के लिए। सो गाइस ये एपिसोड इतना था, अब नेक्स्ट लाता हूँ कुछ दिनों में, तब तक के लिए मिलते हैं आपसे, बाय।